नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुभाष राज और स्वागत है आप सभी साथियों का Xmart Study पर। साथियों, आज के इस क्लास में रेलवे एग्जाम्स 2024 के लिए स्पेशली करंट अफेयर्स को देखेंगे। आज की इस क्लास में जो करंट अफेयर्स हैं वो साथियों जनवरी से लेकर अभी तक अपडेटेड है और ये क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो कि इस बार आपके रेलवे एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं। ये क्वेश्चंस आपके railway ALP, technician, RPF, NTPC group D सभी एग्जाम्स में बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होंगे और इस क्लास से कई सारे क्वेश्चंस आपको हूबहू आपके पेपर में देखने को मिलेंगे। तो चलिए बिना देरी किए हुए क्लास को शुरू करते हैं। आप सभी से रिक्वेस्ट है वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए और क्लास पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना। तो पहला क्वेश्चन है, पीएम विश्वकर्मा योजना लागू करने वाला भारत का पहला केंद्र शासित प्रदेश बना है कौन सा? यानी प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना लागू करने वाला भारत का पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? तो देखिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C, Jammu Kashmir. अगला है, हाल ही में कौन महाराष्ट्र राज्य की पहली महिला पुलिस महानिदेशक यानी डीजीपी बनी है? तो देखिए महाराष्ट्र राज्य की पहली महिला पुलिस महानिदेशक कौन बनी है? तो रश्मि शुक्ला। राइट आएगा ऑप्शन नंबर डी, ये है रश्मि शुक्ला जी का फोटो। अगला है, हाल ही में कौन भारतीय, हाल ही में कौन प्रथम भारतीय व्यक्ति बिमस्टेक के नए महासचिव बने हैं? तो देखिए अभी हाल ही में बिमस्टेक के नए महासचिव कौन बने हैं? तो याद रखिए इंदिरा मणि पांडे जी। करेक्ट है ऑप्शन नंबर सी, इंदिरा मणि पांडे। अगला है, हाल ही में कितने बच्चों को वर्ष 2024 का प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार दिया गया? तो साथियों वर्ष 2024 का प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार किसको दिया गया है या कितने बच्चों को दिया गया है? तो कुल 19 बच्चों को। करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर ए, 19 बच्चों को। अगला है, हाल ही में जारी ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2024 में भारतीय सेना को दुनिया भर में कौन सा स्थान मिला है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिएगा हाल ही में जारी ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2024 में भारतीय सेना को दुनिया भर में कौन सा स्थान मिला है? तो चौथा स्थान, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। 26 जनवरी 2024 को पूरे भारत में कौन सा गणतंत्र दिवस मनाया गया? तो देखिए 26 जनवरी 2024 को पूरे भारत में कौन सा गणतंत्र दिवस मनाया गया? तो याद रखिएगा 75वां गणतंत्र दिवस। करेक्ट है option number B. Filmfare awards 2024 में किसे बेस्ट फिल्म का पुरस्कार मिला है? तो देखिए फिल्म फेयर अवार्ड्स 2024 में किसे बेस्ट फिल्म का पुरस्कार मिला है? तो याद रखिए ट्वेल्थ फेल मूवी को। ठीक है, करेक्ट है option number D, twelfth fail. याद रखिए कौन व्यक्ति हाल ही में telecom regulatory authority of India यानी ट्राई, ट्राई के नए चेयरमैन बने हैं? तो देखिएगा बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। ट्राई के नए चेयरमैन अनिल कुमार लाहोटी जी को बनाया गया है। तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, अनिल कुमार लाहोटी। हाल ही में कुल कितनी हस्तियों को पद्म अवार्ड 2024 देने की घोषणा हुई? यानी 2024 में कुल कितने व्यक्तियों को पद्म पुरस्कार दिए गए? तो याद रखिए 132 हस्तियों को, टोटल 132 हस्तियों को, ऑप्शन नंबर बी। हाल ही में कौन सड़क सुरक्षा बल लॉन्च करने वाला भारत का प्रथम राज्य बना है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखिएगा। सड़क सुरक्षा बल लॉन्च करने वाला भारत का प्रथम राज्य बना है साथियों पंजाब। तो राइट आएगा option number D Punjab. Filmfare awards 2024 में रणबीर कपूर को किस फिल्म के लिए बेस्ट एक्टर का पुरस्कार मिला है? तो फिल्म फेयर अवार्ड्स 2024 में रणबीर कपूर को किस फिल्म के लिए बेस्ट एक्टर का पुरस्कार मिला? तो भाई एनिमल मूवी के लिए। तो राइट आएगा साथियों ऑप्शन नंबर बी एनिमल। अगला है, हाल ही में छियासठवें ग्रेमी अवार्ड्स दिए गए जिन्हें प्रतिवर्ष किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो देखिए ग्रेमी अवार्ड्स की बात करें तो 2024 में छियासठवां संस्करण था जो कि संगीत के क्षेत्र में दिया जाता है और 2024 में इसको कुल मिलाकर पांच भारतीयों ने जीता है, याद रखना। आगे देखिए नेक्स्ट है, राधा रतूड़ी किस राज्य की पहली महिला मुख्य सचिव बनी है? तो साथियों राधा रतूड़ी की बात करें तो ये उत्तराखंड राज्य की प्रथम महिला मुख्य सचिव बनी है, ऑप्शन नंबर डी उत्तराखंड। हाल ही में कौन भारतीय सेना की पहली महिला सूबेदार बनी है? तो देखिए भारतीय सेना की पहली महिला सूबेदार कौन बनी है? तो साथियों याद रखिए काफी अच्छा क्वेश्चन है, Preeti Rajak, option number D correct हो जाएगा, प्रीति रजक। अगला है, 2024 में कुल कितनी हस्तियों को भारत रत्न पुरस्कार दिया गया? तो भाई 2024 में कुल मिला के पांच हस्तियों को भारत रत्न पुरस्कार दिया गया। उनमें एक तो कर्पूरी ठाकुर जी हैं, एक लाल कृष्णा आडवाणी हैं, एक आपका चौधरी चरण सिंह है, एक बीबी नरसिम्हा राव हैं और एक आपके हैं कौन? तो भाई एक हैं साथियों आपके एम एस स्वामीनाथन जी। कुल पांच हस्तियों को इस बार भारत रत्न पुरस्कार दिया गया। हाल ही में किस प्रसिद्ध भारतीय शिक्षक को यूएई यानी यूनाइटेड अरब अमीरात, जिसको आप बोलते हैं संयुक्त अरब अमीरात, का गोल्डन वीजा मिला है? तो देखिए हाल ही में किस प्रसिद्ध भारतीय शिक्षक को यूएई का गोल्डन वीजा मिला है? तो साथियों याद रखिए करेक्ट आएगा आनंद कुमार जी को, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट आएगा आनंद कुमार। आगे देखिए अगला है, हाल ही में कौन समान नागरिक संहिता बिल लागू करने वाला भारत का पहला राज्य बना है? तो साथियों समान नागरिक संहिता बिल को लागू करने वाला भारत का पहला राज्य बना है उत्तराखंड। करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर डी उत्तराखंड। गीतकार गुलजार और जगत गुरु राम भद्राचार्य, ये हैं गीतकार गुलजार और ये हैं जगत गुरु राम भद्राचार्य। इनको अंठावनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया है। पहली बात तो ये याद रखना है आपको, बताना इस क्वेश्चन में ये है कि ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है। तो सिंपल सा क्वेश्चन है, ऑप्शन नंबर सी आंसर होगा साहित्य के क्षेत्र में। अगला, हाल ही में कौन भारत की प्रथम या पहली महिला पिच क्यूरेटर बनी है? तो भाई भारत की पहली महिला पिच क्यूरेटर कौन बनी है? तो याद रखिएगा जैसिंथा कल्याण, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट आएगा, जैसिंथा कल्याण, याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन व्यक्ति हाल ही में केंद्रीय सतर्कता आयोग के नए सतर्कता आयुक्त बने हैं? तो कौन व्यक्ति हाल ही में केंद्रीय सतर्कता आयोग के नए सतर्कता आयुक्त बने हैं? याद रखिएगा यहां आपका राइट आंसर हो जाएगा option number B A S Rajeev, ठीक है, ए एस राजीव। आगे देखिए अगला क्वेश्चन है, 22 जनवरी 2024 को अयोध्या राम मंदिर का उद्घाटन किसने किया? तो 22 जनवरी 2024 को अयोध्या राम मंदिर का उद्घाटन किसने किया? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। वर्ष 2024 के Dada Saheb Phalke international film festival awards में किसे बेस्ट फिल्म का पुरस्कार मिला है? तो साथियों याद रखिए यहां आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा शाहरुख खान की जवान मूवी को, option number D Jawan movie. कौन पूर्व न्यायाधीश भारत के नए लोकपाल अध्यक्ष बने हैं? तो अभी भारत के नए दूसरे लोकपाल अध्यक्ष कौन बने हैं? तो A M Khanwilkar, option number C right answer होगा। हाल ही में किस भारतीय शहर में दुनिया की पहली वैदिक घड़ी स्थापित की गई है? तो देखिए वह कौन सा प्रथम भारतीय शहर है जिसमें दुनिया की पहली वैदिक घड़ी स्थापित की गई है? तो याद रखिए उज्जैन में, मध्य प्रदेश उज्जैन। अगला है, वर्ष 2024 के Dada Saheb Phalke international film festival awards में किसे बेस्ट फिल्म का पुरस्कार मिला? तो ये क्वेश्चन रिपीट हो गया है, अभी मैंने आपको बताया था जवान मूवी, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा साथियों, जवान मूवी आपको याद रखना है, जवान यहाँ इस क्वेश्चन के लिए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए तो आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन है, ये तो रिपीटेड क्वेश्चन था थोड़ा सा। अगला है, रंगपो स्टेशन नाम से भारत के किस राज्य के पहले रेलवे स्टेशन की आधारशिला रखी गई? तो देखिए रंगपो स्टेशन के नाम से भारत के किस राज्य के पहले रेलवे स्टेशन की आधारशिला रखी गई? तो याद रखिएगा यहाँ आपका करेक्ट आएगा सिक्किम का, यानी ये सिक्किम का नया रेलवे स्टेशन होगा जिसका नाम है रंगपो स्टेशन। अगला है, किस शहर में भारत का पहला डॉल्फिन रिसर्च सेंटर खुला है? तो साथियों भारत का पहला डॉल्फिन रिसर्च सेंटर कहां पर खुला है? तो पटना में, बिहार की राजधानी पटना। हाल ही में शहबाज शरीफ भारत के किस पड़ोसी देश के 24वें प्रधानमंत्री बने हैं? तो देखिए शहबाज शरीफ जो हैं ये पाकिस्तान के अभी 24वें प्रधानमंत्री बने हैं, याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, किसे वर्ष 2024 का महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार मिला है? तो वर्ष 2024 का महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार किसने जीता है? तो डॉक्टर प्रदीप महाजन जी ने। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, डॉक्टर प्रदीप महाजन। भारतीय पैरा ओलंपिक समिति के नए अध्यक्ष अभी कौन बने हैं? तो साथियों याद रखिएगा भारतीय पैरा ओलंपिक समिति के नए अध्यक्ष देवेंद्र झाझरिया जी को बनाया गया है, जो कि भारत के एक पूर्व भाला फेंक खिलाड़ी हैं। ऑस्कर अवार्ड 2024 में किसे बेस्ट फिल्म का पुरस्कार मिला है? तो देखिए ऑस्कर अवार्ड 2024 में बेस्ट फिल्म का पुरस्कार ओपनहाइमर को मिला है, ऑप्शन नंबर सी राइट होगा।
किस सुंदरी ने मिस वर्ल्ड 2024 का खिताब जीता है? काफी अच्छा क्वेश्चन है, तो याद रखिए करेक्ट आएगा क्रिस्टीना पिस्चकोवा ने, जो कि चेक गणराज्य देश की हैं। अगला है, हाल ही में जारी ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स दो हज़ार बाईस, दो हज़ार चौबीस में, है ना, 2024 में भारत को एक सौ तिरानवे देशों में कौन सा स्थान मिला है? तो साथियों याद रखिएगा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, देखिए एक सौ चौंतीसवां, ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में जारी हुई दुनिया भर के एक सौ तैंतालीस देशों की वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2024 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो याद रखिएगा एक सौ छब्बीसवां स्थान। नेक्स्ट है, किस भाषा के प्रसिद्ध कवि प्रभा वर्मा को प्रतिष्ठित सरस्वती सम्मान 2023 का पुरस्कार मिला है? तो प्रभा वर्मा जो है ना, ये एक प्रसिद्ध कवि है साथियों मलयालम भाषा के। करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर सी मलयालम। आगे देखिए, हाल ही में जारी A Q air world air, माफ करना, A Q air world air quality report 2023 में प्रदूषण के मामले में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो याद रखिए करेक्ट आएगा तीसरा स्थान, ऑप्शन नंबर ए। किसे वर्ष 2024 का संगीत कलानिधि पुरस्कार मिला है? तो राइट आएगा option number C T M Krishna ji को। नेक्स्ट है, टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो साथियों टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 का ब्रांड एम्बेसडर किसको बनाया गया है? तो याद रखिएगा युवराज सिंह को, option number C Yuvraj Singh. Prasar Bharati के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो साथियों प्रसार भारती के नए अध्यक्ष अभी नवनीत सहगल जी को बनाया गया है, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। किस क्रिकेट टीम ने वुमेन्स प्रीमियर लीग 2024 का खिताब जीता है? तो भाई वुमेन्स प्रीमियर लीग यानी डब्ल्यूपीएल का खिताब आरसीबी ने जीता है, रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर ने। और अगर आपसे पूछे आईपीएल 2024 का खिताब किसने जीता है, तो याद रखना कोलकाता नाइट राइडर्स ने। ठीक है, आगे देखिए <clears throat> नेशनल डिजास्टर रिस्पॉन्स फोर्स यानी एनडीआरएफ के नए चीफ अभी कौन बने हैं? तो साथियों एनडीआरएफ के नए चीफ पीयूष आनंद जी को बनाया गया है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा, Piyush Anand. National investigation agency यानी एनआईए के नए महानिदेशक कौन बने हैं? तो साथियों देखिए एनआईए के नए महानिदेशक सदानंद वसंत दाते जी को बनाया गया है, option number C correct answer हो जाएगा। अगला है, हाल ही में जारी साइबर क्राइम इंडेक्स 2024 में दुनिया भर के देशों में भारत को कौन सा स्थान मिला है? याद रखिए हाल ही में जारी साइबर क्राइम इंडेक्स 2024 में दुनिया भर के देशों में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो दसवां स्थान मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, दिग्गज प्रौद्योगिकी कंपनी विप्रो, विप्रो के नए एमडी और सीईओ कौन बने हैं? तो देखिएगा विप्रो के नए एमडी और सीईओ श्रीनिवास पल्लिया जी को बनाया गया है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। भारतीय नौसेना के नए प्रमुख अभी कौन बने हैं? तो भारतीय नौसेना के नए प्रमुख अभी कौन बने हैं? याद रखिए दिनेश कुमार त्रिपाठी जी, है ना। और याद रखना भारतीय थल सेना के नए प्रमुख अभी कौन बने हैं? तो भाई लेफ्टिनेंट, याद रखिएगा लेफ्टिनेंट जनरल उपेंद्र द्विवेदी। ठीक है, चलिए किस प्रसिद्ध वैज्ञानिक को आर्यभट्ट पुरस्कार 2024 मिला है? तो आर्यभट्ट पुरस्कार 2024 डॉक्टर पावालूरी सुब्बा राव जी को दिया गया है, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड यानी एनएसजी के नए प्रमुख अभी कौन बने हैं? तो साथियों देखिए, एनएसजी के नए प्रमुख किनको बनाया गया है? तो नलिन प्रभात जी को। करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में जारी वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2024 में भारत को 180 देशों में कौन सा स्थान मिला है? तो देखिएगा, हाल ही में जारी वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2024 में भारत को 180 देशों में एक सौ उनसठवां, याद रखिए एक सौ उनसठवां स्थान मिला है। वर्ष 2024 का लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार किसको मिला है? तो वर्ष 2024 का लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार जो है अमिताभ बच्चन जी को दिया गया है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। हाल ही में कौन बॉलीवुड अभिनेत्री यूनिसेफ इंडिया की नई नेशनल एम्बेसडर बनी है? तो यूनिसेफ इंडिया की नई एम्बेसडर अभी करीना कपूर खान को बनाया गया है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट आएगा, करीना कपूर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2024 के पुलित्जर पुरस्कार दिए गए जिन्हें किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो पुलित्जर पुरस्कार प्रत्येक वर्ष पत्रकारिता के क्षेत्र में दिया जाता है। ऑप्शन नंबर भी करेक्ट होगा। साथियों आज की इस क्लास में ये जो 50 इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स थे 2024 के, ये आपके रेलवे के सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट थे। आई होप आपको क्लास पसंद आया होगा, और अगर आपको क्लास पसंद आया है तो इस क्लास को एक लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिए साथियों। और आप बताना कमेंट बॉक्स में कि आपको आज का ये क्लास कैसा लगा है, कैसे क्वेश्चंस थे। बाकी साथियों वीडियो को लाइक जरूर करना। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जो भी साथी नए थे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।